मैं सौरभ कोहली आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ अपने यूट्यूब चैनल में। आज हम चर्चा करेंगे 22 फरवरी 2022 का सर्कुलर जो कि आया है assessment guidelines for the student of class third to eighth for academic session 21-22। मतलब किस प्रकार हम कक्षा तीसरी से लेके आठवीं तक एकेडमिक सेशन में इनका मूल्यांकन करना है, उसका सारा पैटर्न इसमें दे रखा है। इसके अलावा किस तरह रिजल्ट निकलेगा वो भी इसमें सारी बात चर्चा की गई है। ये जो सर्कुलर है ये NCT of Delhi directorate of education examination branch द्वारा जारी किया गया है। 22 फरवरी का सर, सर्कुलर है ये। और इसमें सबसे पहले चर्चा की गई है कि कोविड नाइन्टीन के दौरान ऑलमोस्ट सभी सेक्टर्स पर इसका इफेक्ट पड़ा और कोई भी सेक्टर इससे अछूता नहीं रहा। आगे इसमें चर्चा की गई है कि पेंडेमिक ने स्टूडेंट्स, टीचर्स, पेरेंट्स, स्कूल्स इन सब की लाइफ डिफरेंट कर दी और लगभग काफ़ी टाइम स्कूल बंद रहे। All the schools in Delhi were closed for a large part of academic session. Student of class up to eighth, आठवीं तक आप जानते ही हैं काफ़ी टाइम स्कूल बंद रहे। फिर उसके बाद डायरेक्टरेट कहते हैं कि ड्यूरिंग द लॉकडाउन पीरियड और closure of schools has left no stone unturned to facilitate all its student. ढंग से स्टूडेंट के साथ जैसी हमारी चर्चा होती है, बातचीत होती है, हम फैसिलिटेट नहीं कर पाए। The students of each and every class of government, government aided school, directorate of education have been provided worksheet, assignments, semi online teaching learning activities. तो इसके एवज में गवर्नमेंट स्कूल्स में, गवर्नमेंट एडेड स्कूल्स में worksheets, assignments, semi online teaching ये सभी चल रही थी आठवीं तक के बच्चों को पढ़ाने के लिए। Since no classroom teaching learning has taken place at the primary and middle level, the formal made of pen and paper assessment is replaced by assessment based on subject wise assignment project for class third to eighth. तो क्या हुआ है कि क्लासरूम टीचिंग नहीं चलने के कारण प्राइमरी लेवल पर और मिडल लेवल पर तो असेसमेंट लेकर इनका मूल्यांकन करेंगे आठवीं तक के बच्चों का गवर्नमेंट स्कूल में, गवर्नमेंट एडेड स्कूल में, और वेटेज के आधार पर इनको मार्क्स देंगे। अब देख लेते हैं हम वेटेज। जो वेटेज यहाँ पर थर्ड टू फिफ्थ क्लास के लिए दिया गया है, सेम वेटेज उसी प्रकार सिक्स टू एट्थ के लिए दिया गया है। अब देखें serial number one, assessment based on worksheet.
And other modes of assessment. जितने भी वर्कशीट्स बच्चे कर रहे हैं उसके 20 मार्क्स दिए जाएंगे। Assessment based on assignment given in winter break, जो विंटर ब्रेक अभी निकली है जनवरी में, उसमें जो आपने असाइनमेंट्स दिया था उसके 30 मार्क्स। फिर थर्ड ऑप्शन दे रखा है assessment based on assignments, projects to be provided from 1 March to 15 March. अब जो आने वाले टाइम में आप प्रोजेक्ट या असाइनमेंट दोगे 1 मार्च से 15 मार्च के बीच, उसका मूल्यांकन 50 होगा, तो 20 प्लस 30 प्लस 50 100 मार्क्स। इस तरह से बच्चों को मार्क्स देने हैं, यानी कि असेसमेंट के मार्क्स इस प्रकार से लगेंगे। और साथ ही में इसमें ये बताया गया है all currently enrolled student up to and including class twelve eighth for government aided school, unaided recognized school shall be promoted to the next higher class for the academic session 22-23 under no detention policy of RTE Act 2009। मतलब कि जितने भी बच्चे हैं वो आरटीई एक्ट के तहत नो डिटेंशन पॉलिसी के तहत पास होंगे। जैसे कि आप सभी जानते हैं नो डिटेंशन पॉलिसी क्या है, उसी के तहत सभी अगली क्लास में प्रमोट होंगे। अब बात कर ली जाए पार्ट बी की, availability of online link and instruction for uploading marks only for government school. Marks कब से अपलोड होने शुरू हो जाएंगे? क्लास थर्ड से एट्थ तक के जो मार्क्स हैं वो 4 मार्च 2022 से 20 मार्च 2022 के बीच लिंक जो ओपन होगा उसके बीच में भरे जाएंगे और उसके बाद लिंक ब्लॉक्ड हो जाएगा। ग्रेड्स और co-scholastic areas are not be uploaded in the online marks module for the current academic session. Grades के, ग्रेड्स के अलावा जो को स्कॉलास्टिक एरियाज होते थे एक्स्ट्रा करिकुलम, वो चीज़ें इस बार अपलोड में नहीं आएंगी। Heads of school must ensure that entry and updating of marks of class third to eighth. तो हेड्स के लिए ये सख्त निर्देश है कि वो टाइम पर ये मार्क्स अपलोड करवा लें थर्ड से लेके एट्थ क्लास के बीच में, जो टाइम मेंशन किया हुआ है। और रिजल्ट का भी इसमें मेंशन किया है, broadsheet will be available on the day of declaration of the result, print out of the result broadsheet be kept for school record. जो प्रिंट आउट है ब्रॉडशीट का वो स्कूल के रिकॉर्ड के लिए आप संभाल सकते हैं। Link for uploading, updating, correction of marks and subject will remain open till the date of availability of online link.
जो आपने अपलोडिंग करनी है, अपडेटिंग करनी है, करेक्शन करनी है मार्क्स की, सब्जेक्ट की, वो रिमेन ओपन रहेगी till the date of availability of online link. Result जो डिक्लेयर होंगे 31 मार्च 2022 को डिक्लेयर होंगे और result through message by digital means, SMS facilities, phone calls, इन सब के माध्यम से पेरेंट्स तक भी पहुंचेंगे। आप एक ड्राफ्ट देख सकते हैं इस तरह से कैसे पहुंचेगा। Dear student, dear parents, it gives me great pleasure to inform you that your ward, मतलब आपके एरिया, मतलब वार्ड का जो बच्चे का नाम होगा, एग्जाम्पल कुछ भी, अजय, विजय, स्टूडेंट आईडी उसकी होगी, is promoted to class six to seventh और सेवन टू एट्थ और एट्थ टू नाइन्थ, जो भी क्लास में वो प्रमोट होगा उसमें मेंशन कर दिया जाएगा। एकेडमिक सेशन 2022-23, यानी कि अभी वो है 21-22 सेशन में, अगली सेशन में यानी कि 22-23 में वो प्रमोट कर दिया जाएगा। Information regarding of allotment of section will be given later on, मतलब आगे उसको सेक्शन कौन सा प्रोवाइड हुआ है ये आपको बाद में INFORMATION दे दी जाएगी। Thanks and regard, head of school. इस तरह के मैसेज उनके पास पहुंच जाएंगे। Student should not be called in school for the result, बच्चों को स्कूल नहीं बुलाया जाएगा रिजल्ट के लिए। Heads of school must ensure that this information is disseminated to teachers, student and their parents and guardian. Heads को बोला गया है कि ये INFORMATION को आप टीचर, बच्चों और उनके पेरेंट्स यानी कि गार्जियंस को दे दे। This issue with the prior approval of the competent authority, जो कि साइन है, अ, doctor Rita Sharma, additional director of education exams की। तो ब-, इस प्रकार आज का हमारे जो सर्कुलर था काफ़ी इंपॉर्टेंट सर्कुलर था, ये कंप्लीट होता है। आप इस चैनल के साथ जुड़े रहिए, इसे लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।